नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हमारी पहली खबर में हम बात करेंगे tamilnadu की, जहाँ पर शपथ लेते ही स्टालिन ने 2000 रुपए की राहत राशि देने, आविन दूध के दाम में कटौती सहित महिलाओं को मुफ्त यात्रा की घोषणा की। आईआर नियमावली कोविड 19 लहर के बीच केंद्र का उद्योगों में सामूहिक मोल भाव की गुंजाइश को सीमित करने का प्रस्ताव। कोरोना अपडेट, देश में रिकॉर्ड चार दशमलव एक चार लाख से अधिक नए मामले, 3,915 मरीजों की मौत और आखिर में कोरोना वायरस से संक्रमित वरिष्ठ पत्रकार शेष नारायण सिंह का निधन, नेताओं और पत्रकारों ने दी श्रद्धांजलि। tamilnadu के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने शुक्रवार को राज्य के लोगों के लिए 2000 रुपए की कोविड 19 महामारी राहत राशि, आमीन दूध के दाम में कटौती और सरकारी परिवहन बसों में महिलाओं के लिए निःशुल्क यात्रा की घोषणा की। उनकी पार्टी द्रमुक ने 6 अप्रैल को हुए विधानसभा चुनाव में ये सभी वादे किए थे। एक आधिकारिक विज्ञप्ति में कहा यह कहा गया कि मुख्यमंत्री के तौर पर कार्यभार संभालने के बाद पहला आदेश जारी करते हुए स्टालिन ने निजी अस्पतालों में कोरोना वायरस के इलाज को सरकारी बीमा योजना के दायरे में लाने की भी घोषणा की, ताकि ऐसे लोगों को राहत मिल सके। ये घोषणाएँ महामारी से प्रभावित नागरिकों की सहायता करने के लिए चावल राशन कार्ड धारकों को चार हजार रुपए मुहैया कराने और उनकी आजीविका में मदद करने के पार्टी के वादे को याद दिलाती है। विज्ञप्ति में कहा गया है कि इसे लागू करने के लिए मुख्यमंत्री ने मई में दो हजार रुपए की पहली किस्त के तौर पर चार हजार एक सौ तिरपन दशमलव छह नौ करोड़ रुपए की धनराशि मुहैया कराने के आदेश पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें दो करोड़ सात लाख सड़सठ हजार राशन कार्ड धारकों को लाभ मिलेगा। बुधवार को केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय ने देश भर में प्रतिष्ठानों में सामूहिक मोल भाव के दायरे की गुंजाइश को कम करने का प्रस्ताव रखा, जिससे श्रमिकों की हितों की अनदेखी करते हुए श्रम नियमन व्यवस्था को नियोक्ताओं के पक्ष में मोड़ दिया गया। इस प्रस्ताव में दिए गए सुझाव औद्योगिक संबंध यानी आईआर संहिता 2020 के लिए मसौदा नियमों के नवीनतम समूह का हिस्सा है। इसके अलावा ये सुझाव नियोक्ताओं को अपनी तरफ के एक ऐसी पहली राष्ट्रव्यापी प्रणाली के तहत सशक्त बनाता है जो एक ट्रेड यूनियन को वार्ता करने वाले निकाय के तौर पर मान्यता तो देता है, जबकि औद्योगिक संरचना के भीतर ट्रेड यूनियन के अधिकारों और देनदारियों पर खामोश है।
इसके तहत श्रमिकों से जुड़े मामलों पर बातचीत करने वालों को जो निकाय यानी यूनियन या काउंसिल नियोक्ता के साथ मध्यस्थता करेंगे, उनके दायरों को सेवा की शर्तों और रोज़गार की शर्तों के साथ सीमित कर दिया गया। इन आईआर संहिता की धारा 14 और 22 पर मसौदा नियमों के मुताबिक दूसरे मामलों के बीच श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा जैसे मामलों से भी हाथ खींच लिए गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 7 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के फिर से रिकॉर्ड चार लाख चौदह हजार एक सौ अट्ठासी नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 3,915 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख इकतीस हजार पाँच सौ सात मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में अठहत्तर हजार सात सौ छाछठ मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ चौदह लाख इक्यानवे हजार पाँच सौ अंठानवे हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख चौंतीस हजार तिरासी लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित इक्यासी दशमलव नौ चार फीसदी यानी एक करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ इक्यावन मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर छत्तीस लाख पैंतालीस हजार एक सौ चौसठ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की सोलह करोड़ उनचास लाख तिहत्तर हजार अंठावन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तेईस लाख सत्तर हजार दो सौ अंठानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। वहीं मशहूर टीका विशेषज्ञ गगनदीप कांग ने कहा है कि कोरोना वायरस में मा-, मामलों में मौजूदा वृद्धि मई के मध्य से आखिर तक नीचे आ सकती है। और अंत में बात करेंगे वरिष्ठ पत्रकार शेष नारायण सिंह के दुखद निधन का। वरिष्ठ पत्रकार शेष नारायण सिंह का शुक्रवार को निधन हो गया। वह कोरोना वायरस से संक्रमित थे और ग्रेटर नोएडा के जिम्स अस्पताल में उनका कई दिनों से इलाज चल रहा था। जानकारी के मुताबिक उपचार के दौरान उनकी हालात में सुधार हो रहा था और कुछ दिन पहले ही उनका प्लाज्मा पद्धति से इलाज किया गया था, लेकिन शुक्रवार तड़के उनकी तबीयत अचानक खराब हुई। शेष नारायण सिंह ने कई अखबारों में बतौर संपादक काम किया था और कई समाचार पत्रों में भी अब भी स्तंभ लेखन करते थे। वह मूल रूप से उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर के रहने वाले थे। शेष नारायण सिंह के निधन के बाद पत्रकारिता जगत में शोक की लहर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और समाजवादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव सहित कई बड़े नेताओं, अधिकारियों और वरिष्ठ पत्रकारों ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।